अगनी में अभी आज नहीं प्रम्हास्त्रफी नाकाव पस प्रित्वी से आज पाक से पिछर गया हिंदुस्ता पाक की मिसाइलों को बेशक उधार का हथियार मानकर दोग खिली उडाते रहें लेकिन सच तो ये है कि चीन और उत्तवोरिया से हासल मिसाइलों के तम पर पाकिस्तान की ताकत अधिंदुस्तान पर फारी पर चुपी है जी हाँ अपनी पौज को मिसाइलों से लैश करने के मागने में पाकिस्तान से काफी पीछे है हिंदुस्तान गरसंत्र गिवत की भरेद और सरकारी विक्यापनों में जिन मिसाइलों को देखकर हिंदुस्तान की छाती शोडी हो जाती है उनमें से ज्यादा तर मिसाइले अभी हिंदुस्तानी पौज के किसी काम की नहीं है अगनी, आकाश और तर्शूल जैसी मिसाइलों के बारे में फिर्दुस्तान की वाँच अब तक यही पता नहीं लगा पाई है कि यह मिसाइले कितना सबीक निशाना लगा सकती है यह जान का तो और भी हैरानी होती है कि हमारी वाँच का सबसे कारकर हत्यार यह मिसाइले अभी तक निश्ट में पूरी तरह पास नहीं हो पाई है फिर भी सरकार और सेना का दावा यही है कि हम दुश्मन पर वार और पलख़ार करने के लिए पूरी तरह तयाद है को अधिस्टर कार्ण विकल्प खुले रखने के मकसद से यह महत्कून है कि भारती सेना किसी भी भाविस्थिती का सामना करने किये हमेशा सक्रिये और तक पर रहे किसी भी हालार के लिए भासिय सेना की तैयारियों के दावे की हपिकत ये है कि पाउच के पास कम दूरी तक बार करने वाली तृत्वी मिसाइलों को छोड़े तो भारत के पास कुछी कोई ऐसी मिसाइल नहीं है जो जंग के लिए तैयार है वही पाकिस्तान ने अपनी पौज को कम दूरी से लेकर मध्धन दूरी तक बार करने वाली मिसाइलों से पूरी तरह लैब कर दिया पाकिस्तान के लिए जंग के भी दूरी तरह तैयार है अब समझ में नहीं आता कि मुंबई हमलों के बाद आखिर भारत कौन से विकल्प खुले रखने की बाद करता रहा रक्षा मामलों के जानकारों की माने तो हिंदुस्तान को पाकिस्तान की मिसाइलों से ही सबसे ज्यादा खत्रा है तो कि पाकिस्तान ने अपनी फॉच को जिन मिसाइलों से लैज किया है उनसे परवारू हमला भी किया जा सकता है यानि सबाद पाकिस्तान से पिछ़ड़ने का नहीं बलकि हिंदुस्तान की फिपासत का है जिस पर पहले से ज्यादा खत्रा मढ़रा रहा है अच्पक्श जिस पर खत्रा है